पिछले कुछ दिनों से जिस पल का सभी को इंतिजार था वह आखिरकारा ही गया। अभिनेतरी सोनाक्षी सिन्हा अभिनेता जहीर इकबाल के साथ शादी के बंधन में बंद गई हैं। दोनों ने शादी कर ली और रिजिस्ट्रेशन सिस्टिम के जरिये जिन्दगी का नया सफर शुरू कर दिया। सोनाक्षी और जहीर की शादी का समारो दोनों परिवारों की मौझूदगी में हुआ है। एक्ट्रिज ने इस शादी के खास पलों की तस्वीरे शेयर कर फैंस को ये खुश्क ब्रीदी है सोनाक्षी और जहीर की शादी से पहले की रस्में शुकरवार से शुरू हो गई पहले दिन महंदी की रस्म हुई इसके बाद शनिवार को सोनाक्षी के घर्यानी मुंबई स्थित, रामायन, बंगले पर विशेश पूजा रखी गई और आज दोनों ने रजिस्टर्ड विधी से शादी कर ली शादी में सोनाक्षी ने खूबसूरत ओफव हाइट साड़ी पहनी थी जिसे मैचिंग चोकर, इयर रिंग्स और चूडियों के साथ पहना गया था उन्होंने अपने बालों में बैंगन भी लगाया हुआ था जहीर ने सोनाक्षी से मैच करते हुए सफेद शेवानी पहनी थी एक्ट्रिस सोनाक्षी सिन्हा ने सोशल मीडिया पर शादी की तस्वीरे शेयर करते हुए लिखा आज से साथ साल पहले 23 जून 2017 हमने एक दूसरे की आंखों में प्यार देखा और उस प्यार को जिन्दा रखने का फैसला किया आज उस प्यार ने सभी चुनोतियों और सफलताओं में हमारा मार्ग दर्शन किया है और इसलिए ये इस ख्रण तक पहुँचा है इस बीच चुनकी सोनाक्षी हिंदू है और जहीर मुस्लिम है तो दोनों की शादी कैसे होगी ऐसी कई चर्चाएं थी कि शादी के बाद सोनाक्षी इसलाम धर्म अपना लेंगी लेकिन सोनाक्षी के ससुर इकबाल रतनासी ने मीडिया को साफ जवाब दिया उन्होंने कहा था वह धर्म परिवर्तन नहीं करेंगी इसलिए यहां धर्म कोई मुद्दा नहीं है मैं मानवता में विश्वास करता हूँ हिंदू धर्म में भगवान को भगवान और मुस्लिम धर्म में अल्ला कहा जाता है लेकिन अंता हम सभी इंसान है मेरा आशीरवाद हमेशा जहीर और सोनाक्षी के साथ है दोनों की शादी रेजिस्ट्रेशन सिस्टेम से होगी